बिहार आंदोलन में सुशील मोदी ने इसके सामाजिक सुधार के कार्यक्रमों को महत्व दिया था। आंदोलन के बाद भी इन्होंने जेपी द्वारा बनाए निर्दलीय संगठन के सामाजिक सुधार के कार्यक्रमों पर अपनी नज़र बनाकर रखी थी और उससे सीख लेने की चेष्टा भी करते थे। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की सक्रिय राजनीति के बाद कुछ समय तक वह कुछ व्यवसाय भी करते थे, परंतु उन्होंने ये पाया कि बिहार जैसे प्रदेश में उस समय तक प्रति महीना तीस हज़ार रुपये की भी व्यवस्था करनी है तो उसके लिए पूर्णकालिक व्यवसाय होना पड़ेगा। जल्द ही फिर भारतीय जनता पार्टी के साथ सक्रिय होकर सुशील मोदी पूर्णकालिक हो गए। सुशील मोदी का निधन सोमवार की रात साढ़े नौ बजे दिल्ली एम्स में हुआ। तीन अप्रैल को गले में कैंसर की पहचान हुई थी। उनका इलाज दिल्ली एम्स में चल रहा था। उन्नीस सौ चौहत्तर आंदोलन में छात्र संघर्ष समिति से अलग रहकर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने अपनी उपस्थिति बना रखी थी। उस समय भी संघ और जनसंघ का अपना स्वतंत्र और समांतर तथा अलग एजेंडा था। इस तरह अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद बिहार आंदोलन का एक हिस्सा भी था और अलग भी था। और इस तरह अपनी दीर्घकालीन योजना के तहत विद्यार्थी परिषद के लोग बिहार आंदोलन में कभी साथ के और कभी अलग कार्यक्रम के साथ सक्रिय थे। सुशील कुमार मोदी बिहार आंदोलन के दरमियान और इमरजेंसी के दरमियान कई दफ़ा गिरफ्तार किए गए और जेल भी गए। विद्यार्थी परिषद का नेतृत्व गोविंदाचार्य करते थे। सुशील कुमार मोदी एबीवीपी के शीर्ष के नेता थे। पटना यूनिवर्सिटी कैंपस के साथ साथ बिहार के विभिन्न यूनिवर्सिटी कैंपस में जब गैर कांग्रेसीवादी कोशिश चल रही थी, तब Sushil Modi Patna university student union में महासचिव थे। लालू प्रसाद यादव के साथ साझेदारी में महासचिव पद पर उम्मीदवार थे और जीते थे। लालू प्रसाद यादव तब पटना यूनिवर्सिटी स्टूडेंट यूनियन के अध्यक्ष थे। उस समय स्टूडेंट यूनियन के बिहार में खासतौर पर महंगाई, बढ़ती बेरोजगारी और भ्रष्टाचार के खिलाफ साथ ही साथ शिक्षा व्यवस्था में सुधार के लिए आंदोलन चलाया था, जिसके नेतृत्व लोकसभा श्री जयप्रकाश नारायण कर रहे थे और जयप्रकाश नारायण की वजह से ये व्यापक जन आंदोलन में बदल गया था तथा बिहार के इस आंदोलन का अखिल भारतीय प्रभाव पड़ा। सोमवार तेरह जून की रात सुशील मोदी का दिल्ली एम्स में निधन हो गया। विद्यार्थी परिषद के बाद कुछ दिनों तक उन्होंने व्यवसाय करने की सोची, परंतु बाद में आडवाणी और गोविंदाचार्य के सौजन्य से वह BJP में आए और पटना से विधायक बने। आगे उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद ऐसा लगता था कि लालू प्रसाद यादव खुद भी अपनी राजनीति के भविष्य के हिसाब से सुशील मोदी के जीत को पसंद करते हैं और पटना से डमी कैंडिडेट दिया करते हैं।
जब लालू से अलग होकर नीतीश ने पार्टी बनाई और पहले समता पार्टी और बाद में जेडीयू के माध्यम से राजनीति में अपनी दावेदारी करने लगे, तब भाजपा और जेडीयू साथ में थे। सरकार में भाजपा के पक्ष से शुरू से ही सुशील मोदी नेतृत्व करते आए और जब तक बिहार में थे सुशील कुमार मोदी उप मुख्यमंत्री तथा वित्त मंत्री रहते थे। विगत पाँच दशक में वित्त मंत्री के रूप में बिहार का केंद्र में सबसे अच्छा प्रतिनिधित्व करते हुए सुशील मोदी को ही देखा गया है। नवंबर 2005 से 2020 तक सुशील मोदी कई दफ़ा बिहार के वित्त मंत्री और उप मुख्यमंत्री रहे हैं। इसके पहले उन्होंने पटना से विधायक की दावेदारी को छोड़कर भागलपुर से लोकसभा में प्रतिनिधित्व किया। बिहार में दो दफ़ा एमएलसी रहते हुए सुशील मोदी उप मुख्यमंत्री बने थे। इसके बाद राज्यसभा में रहे। अभी तक दोबारा उन्हें राज्यसभा के लिए मनोनीत नहीं किया गया। तब उन्हें अपनी बीमारी का भी अंदाज़ा हो गया था। जीवन के इस उतार्ध में लगातार सभी सदनों में जाने का मौका पार्टी ने सुशील मोदी को दिया था। सुशील मोदी के प्रमुख अंतिम वक्तव्य में पार्टी के प्रति आभार व्यक्त करने वाला वक्तव्य है। बिहार में मुख्यमंत्री पद पर नहीं आए। इसके साथ ही ये आशा की जा रही थी कि नरेंद्र मोदी के केंद्रीय मंत्रिमंडल में उन्हें रखा जाएगा। बिहार के जाति खेमेबाजी की राजनीति में सुशील कुमार मोदी जैसे नेता इस स्तर तक तो आए, परंतु इसके आगे जिसके लिए वह योग्य थे वह स्थान उन्हें नहीं मिला। सामाजिक सुधार के मसलों पर सुशील मोदी के जीवन के कुछ प्रसंग ध्यान देने लायक हैं। विद्यार्थी परिषद के दिनों में वह ये जानते थे कि बिहार आंदोलन से युवाओं के लिए जो मैसेज है, बिना तिलक दहेज के शादियाँ। सुशील मोदी जयप्रकाश नारायण के बनाए संगठन छात्र युवा संघर्ष वाहिनी सामाजिक सुधार का ये मैसेज लेने की कोशिश की थी। छात्र युवा संघर्ष वाहिनी जहां अंतरजातीय विवाह और बिना धर्म ढकोसले के शादियों को प्रोत्साहन दिया जाता था, जहां जाति व्यवस्था को तोड़ने के कार्यक्रम थे। सुशील मोदी अपने संगठन में ये कहते थे कि वाहिनी से अंतर्राष्ट्रीय विवाह के अनुभवों को तो वो नहीं सीख सकते, तिलक दहेज बिना शादी का यह अनुभव विद्यार्थी परिषद के लिए भी लिए जाने लायक है। शादियों में दहेज, धर्म और ढकोसला नहीं हो। कई दशकों के बाद उन्होंने अपने पुत्र के विवाह में काफ़ी सादगी रखी थी। उन्होंने बिहार की सरकार के अपने कई सहकर्मी मंत्रियों के मुकाबले भी बहुत सादगी रखी थी। बहुत ज़्यादा लोगों को शादी समारोह में आमंत्रित करने से परहेज किया। हिंदुत्व के नारे के सक्रिय नेता होते हुए भी उन्होंने क्रिश्चियन महिला को अपना पार्टनर चुना। इस पर बहुत चर्चा नहीं होती कि सुशील मोदी ने एक ईसाई महिला के साथ विवाह किया। निजी जीवन में वह अपनी पत्नी के धार्मिक आस्थाओं के लिए उदार और सहयोगी व्यक्ति थे।
उनके पुत्र को उन्होंने कभी भी राजनीति में प्रोत्साहित नहीं किया। पुत्र ने भी पढ़ाई लिखाई के बाद सुशील मोदी के प्रभावों का इस्तेमाल नहीं किया। कहना नहीं होगा कि पिछले चार दशक से Bihar BJP में सुशील मोदी सबसे समर्थ नेता थे।